अंकिता और अर्पिता दोनों सगी बहनें थीं और दिल्ली जैसे शहर में वो एक ही बिल्डिंग के ऊपर नीचे फ्लैट में रहती थीं। अंकिता के परिवार में उसका पति और उसके दो बच्चे थे और अर्पिता के परिवार में उसका पति और एक बेटा था। बीच बीच में कभी उनके माता पिता भैया भाभी उनका पता लेने के लिए आते रहते थे। दोनों बहनों में काफ़ी भाईचारा था और वार त्योहार वो सब मिलकर ही मनाते थे। सुनो रोहन, दिवाली को बस एक महीना बाकी रह गया है। इस बार ही तुमने मुझे प्रॉमिस किया था कि मैं जैसा चाहूँ घर को डेकोरेट कर सकती हूँ।
अंकिता, मुझे याद है मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था, लेकिन मैंने ये भी कहा था कि अगर मुझे अच्छा बोनस मिला तो वो सारा तुम्हारा है, तो तुम कैसा भी घर का डेकोरेशन चेंज कर सकती हो।
<laughs> तुम्हें पता है, मैंने तो अभी से ही पूरी लिस्ट तैयार कर दी है। बस तुम जल्दी से आकर मुझे खुशखबरी दो कि तुम्हें बोनस किस दिन मिल रहा है। एक मध्यम वर्गीय परिवार में दिवाली को लेकर जो सपने होते हैं, वो सब अंकिता ने सजा लिए थे। इसी तरह के सपने अर्पिता ने भी बना लिए थे। और दोनों बहनों ने आपस में बात भी कर ली थी कि तभी समाचार मिला कि अर्पिता के पति के चाचा जी गुजर गए। उनकी कोई संतान नहीं थी तो सारी प्रॉपर्टी अर्पिता के पति महेश को मिल जाती है। देखते ही देखते वो दोनों रातों रात करोड़पति बन जाते हैं। <laughs> क्या बताऊँ अंकिता, सब कुछ इतना अचानक हो गया। हमें तो पता ही नहीं था कि वो करोड़पति हैं, करोड़पति। देखो, हमें उनके जाने का दुख है, लेकिन अंतिम समय में महेश ने उनकी बहुत सेवा की थी। सच में, मेरे तो अब सारे सपने पूरे होने वाले हैं। इस दिवाली तो मैं एक गाड़ी खरीदूँगी। <laughs> मुझे भी तुम्हारे लिए बहुत खुशी है। आ, चल आ, मैं तुझसे बाद में बात करूँगी। रोहन के आने का समय हो गया है। अंकिता जैसे ही अपने घर के अंदर जाती है उसके दोनों बच्चे।
मम्मी, देखो तो आज इसने फिर मेरी सारी कॉपी पर पेंटिंग बना दी, इसकी वजह से मुझे रोज डांट पड़ती है।
मैं इसलिए करती हूँ मम्मी क्योंकि ये हमेशा मेरी कॉपी किताब को इधर उधर छुपा देता है।
मम्मी, अब मैं क्या करूँ? मुझे तो कल अपने स्कूल में नई कॉपियाँ लेकर जाना पड़ेगा। चलो मेरे साथ बाजार चलो।
अंकिता दोनों को डांट लगाती है कि तुम इस तरह रोज रोज मुझे कॉपी पेंसिल के लिए परेशान मत किया करो। वो अपने बेटे का हाथ पकड़कर उसे सामान दिलवाने के लिए जैसे ही नीचे की तरफ़ जाती है तो उसे अर्पिता के फ्लैट से आवाज़ आती सुनाई देती है। ऐसा लग रहा था कि अर्पिता किसी से फ़ोन पर बातें कर रही है। हाँ हाँ बिल्कुल सच सुना है तूने। हम लोग करोड़पति हो गए हैं, करोड़पति। सच में मेरी किस्मत कितनी अच्छी है। दिवाली से पहले हमें इतना सारा पैसा मिल गया। अब तो ऐसी दिवाली मनाऊँगी कि सोसाइटी वाले देखते रह जाएँगे।
अंकिता मुस्कुराकर वहां से चली जाती है। वो सामान दिलाकर आ रही थी कि तभी रोहन भी आता दिखाई देता है। अंकिता रोहन के पास जाकर, अरे आज आप ऑफिस से जल्दी आ गए, क्या हुआ? बड़े थके थके लग रहे हो। तबीयत तो ठीक है ना?
हाँ अंकिता, तबीयत तो बिल्कुल सही है, लेकिन एक बुरी खबर है। हमारे मालिक ने बोला है कि उनकी एक बड़ी पेमेंट किसी लॉट की वजह से रुक गई है, इसलिए दिवाली बोनस नहीं मिलेगा। सॉरी, मुझे माफ करना।
ये सुनते ही अंकिता को बड़ा गुस्सा आता है, लेकिन वो रोहन की शक्ल देखकर गुस्से को कंट्रोल कर लेती है और बेटे का हाथ जोर से पकड़कर घर की तरफ चल देती है। सीढ़ियों से ऊपर जाते समय वो सुनती है, अर्पिता अभी भी किसी से हंस हंस कर बातें कर अपनी अमीरी के चर्चे सुना रही थी। उसे अर्पिता पर बड़ा गुस्सा आता है। अमीर क्या हो गई है, पूरे दिन रात फोन पर ही लगी रहती है, किस किस को बताएगी आखिर? और एक यहाँ पर बोनस तक नहीं मिला। घर आकर अंकिता गुस्से में सारे काम कर रही थी और वहीं अर्पिता, सुनो महेश, मैं क्या सोच रही थी कि हमारे पास स्कूटर है, उसे निकालकर हम लोग एक छोटी सी गाड़ी ले लेते हैं।
हाँ क्यों नहीं, एक छोटी सी सेकंड हैंड गाड़ी तो हम ले ही सकते हैं।
नहीं, सेकेंड हैंड नहीं, हम फर्स्ट हैंड गाड़ी लेंगे। मैंने अपनी सब सहेलियों को बोल दिया है।
अर्पिता, माना कि हमें अचानक से इतना सारा पैसा मिल गया, लेकिन हमें सोच समझकर खर्च करना चाहिए। क्यों ना हम इतने पैसों से कोई फ्लैट खरीद लें, हमारे बेटे के काम आएगा और दो प्रॉपर्टी बन जाएंगी।
आपको जो करना है कर लेना, लेकिन मैंने सबको बोल दिया है कि हम नई गाड़ी ले रहे हैं तो बस ले रहे हैं। और हाँ, मेरे लिए एक सोने की चेन भी बनवा देना। पता है कितने सालों से मैं हमेशा यही सोचती थी कि ऐसी कौन सी दिवाली होगी जब मैं धनतेरस पर सोने की चीज खरीदूंगी। महेश कुछ नहीं बोलता, चुपचाप सोफे पर बैठा हुआ अर्पिता के द्वारा बताए गए खर्चों की लिस्ट को मन ही मन हिसाब किताब से जोड़ रहा था। एक दिन अर्पिता अंकिता के घर आती है। दिवाली को बस एक हफ्ता रह गया है और तू इतनी शांत होकर बैठी हुई है। क्या हुआ? तूने जो सामान मुझे बताया था, क्या वो लेने के लिए नहीं जाना? अगर मैंने इसको कहा कि रोहन को बोनस नहीं मिला तो ये मेरे ऊपर बहुत हंसेगी। ऐसा क्या कहूं कि ये अभी थोड़े समय के लिए रुक जाए। नहीं नहीं, इसमें तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी। हाँ हाँ, आ, मैं आज लिस्ट तैयार कर लेती हूँ। कल हम लोग मार्केट जाएंगे, ठीक है? मैं इस बार की दिवाली इतनी धूमधाम से मनाने वाली हूँ, तुझे पता है मैंने महेश से कह दिया है कि हम लोग एक नई गाड़ी खरीद रहे हैं और मैं अपने लिए एक सोने की चेन बनवा लूंगी। उसके बाद मैं अपने सब दोस्तों को इस बार बढ़िया वाले गिफ्ट दूंगी और सोच रही हूँ लगे हाथ में अपना सोफा भी बदल लेती हूँ। अंकिता अर्पिता की बातें सुन सुनकर बुरी तरह पक चुकी थी। तभी अर्पिता का बेटा वहां आता है और अपनी माँ को बोलता है कि पापा आपको नीचे बुला रहे हैं। चल ठीक है अंकिता, मैं चलती हूँ और तुझे बताऊंगी कि मैं क्या क्या लेना चाहती हूँ।
अगले दिन अर्पिता और अंकिता के भैया भाभी दिवाली का तोहफा लेकर उनके घर आते हैं। पहले वो अर्पिता के घर जाते हैं। भैया भाभी, आप दोनों को देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। आओ आओ बैठो। और मम्मी पापा कैसे हैं? अर्पिता ने नौकरानी रख ली थी। नौकरानी ट्रे में बहुत सारी चीजें सजा कर लाती है, जिसमें तरह तरह की मिठाइयाँ, फल, मेवे, चाय और कोल्ड ड्रिंक लेकर आती है। ये सब देखकर अर्पिता की भाभी की आंखें खुशी से चमक जाती हैं। अरे अर्पिता, इतना सब कुछ! भाभी, अब आपको तो पता ही है, हमारी स्थिति बहुत अच्छी हो गई है। मुझे भी वो सब करना है जो मैं हमेशा से सोचते हुए आ रही थी। आप बिल्कुल भी शर्म मत कीजिए, जो दिल आए वो खाओ पियो। और क्या खाना खाओगे? आ, मैं ऐसा करती हूँ, आप लोगों के लिए पिज्जा ऑर्डर कर देती हूँ।
अर्पिता, बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारे पास पैसे आ गए और तुम्हारी स्थिति अच्छी हो गई है, लेकिन मेरी बहन, अति हर चीज की बुरी होती है, थोड़ा संभल कर काम करो।
पर अर्पिता को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, वो तो बस अपनी अमीरी दिखाने में लगी हुई थी। उसके बाद भैया भाभी अंकिता के यहाँ जाते हैं। त्योहारों पर मिलना जुलना होता है भैया, कभी वैसे भी आ जाया करो।
तुझे तो पता ही है आजकल कितना काम होता है, समय ही नहीं मिल पाता। त्योहार पर मिल लेते हैं, ये भी बहुत है, पर अगली बारी मैं कोशिश करके टाइम निकाल कर जरूर आऊंगा।
अंकिता अपने भैया भाभी को सीधा खाना परोसती है। अरे इसकी कोई जरूरत नहीं थी, अर्पिता ने पिज्जा मंगा लिया था, हम लोगों ने वही खा लिया है। तभी अर्पिता भी ऊपर आ जाती है। उसके हाथ में महंगे महंगे उपहार थे। भैया भाभी, ये सब आपके लिए है और ये बच्चों के लिए। आपके आते ही मैंने महेश को फोन कर दिया था कि वो सारा सामान ले आए। इसमें ढेर सारे फल, मिठाइयाँ और पटाखे हैं। अंकिता ने तो वहां पर ले जाने के लिए सिर्फ एक मिठाई का डिब्बा रखा हुआ था। अब अंकिता को बड़ा बुरा लग रहा था क्योंकि अर्पिता ने वो सारा सामान उसके सामने दिया, जो उसे लगा कि वो उसे नीचा दिखाने के लिए ये सब कर रही है। बाद में अंकिता को पता चलता है कि उसकी भाभी ने सब तरफ यही बोला कि आज अर्पिता ने उसकी बड़ी खातिरदारी की और अंकिता ने उसे ऐसे ही भेज दिया। अंकिता ने जो जो सोचा था वो दिवाली पर कुछ नहीं कर पाई और अर्पिता ने वो सब कुछ कर लिया जो वो लिस्ट बनाकर बैठी हुई थी। दिवाली वाले दिन सुबह से ही सब घरों में रौनक थी। अंकिता और अर्पिता के घर में भी थी, लेकिन अंकिता उदास थी क्योंकि वो अपनी पसंद की दिवाली नहीं मना पा रही थी। रात को सारे बच्चे छत पर जाकर आतिशबाजी करने लगे। अंकिता और अर्पिता के बच्चे भी आतिशबाजी कर रहे थे। तभी महेश के कुछ दोस्त आ जाते हैं। वे उन्हें लेकर नीचे आ जाता है और अर्पिता किसी से फोन पर बातें करते हुए दूसरी तरफ चली जाती है। अंकिता का बेटा बहुत सारे पटाखे ऊपर लेकर आया हुआ था। तभी वो आधी जली हुई फुलझड़ी साइड में फेंकता है, जो पटाखे के थैले में जाकर गिर जाती है।
अंकिता ये देख रही थी कि तभी वो बच्चों को अलग करती है और अर्पिता का बेटा वहीं डरा सहमा खड़ा रह जाता है। तो वो उसे जाकर जैसे ही धक्का देकर साइड करती है, बड़े पटाखों में आग लग जाती है, जो उछल उछल कर अंकिता के ऊपर गिर जाते हैं, जिससे उसके कपड़े में आग लग जाती है। रोहन बच्चों का शोर सुनकर ऊपर आता है और अंकिता को देखकर वो जल्दी से उसके कपड़ों में लगी आग को बुझाने लगता है और फिर वो उसे तुरंत पास के एक हॉस्पिटल में लेकर जाता है, जहाँ उसकी वो मरहम पट्टी करा उसे घर ले आता है। मुझे माफ कर दो अंकिता, एक तो मुझे रोहन को इतने सारे पटाखे लेकर ऊपर नहीं जाने देना चाहिए था और ऊपर से मैंने उसका ध्यान भी नहीं रखा। अंकिता को चोट लगी है ये सुनकर उसके मम्मी पापा भी वहां आ जाते हैं।
घबराने की कोई बात नहीं है, वो तो मैं समय से पहुंच गया, वरना कोई बड़ा हादसा हो जाता।
मैं देख रही हूँ अर्पिता, जब से तुम्हारे पास पैसा आया है तुम्हारा तो दिमाग ही ठिकाने पर नहीं है। तुम्हारी लापरवाही की वजह से त्योहार का रंग खराब हो गया और महेश, तुम तो इसे कुछ कह ही नहीं रहे हो। आज से पहले भी यहाँ पर दिवाली मनाई गई है, सब कुछ खुशी खुशी होता रहा, लेकिन देखो जरा सी अमीरी का रंग क्या चढ़ा, तुमने रंग में भंग कर दिया। मुझे माफ कर दो माँ, महेश ने तो मुझे बहुत बोला था कि अमीर होने का मतलब ये नहीं कि तुम कुछ भी करती फिरो, तुम्हें सोच समझ कर करना चाहिए और इस हादसे ने तो मुझे अच्छे से समझा दिया है। अंकिता मेरी बहन, मुझे माफ कर दे, आज तेरी वजह से मेरे बेटे की जान बच गई। <laughs> मुझे माफ कर दे बहन। भगवान का शुक्र अदा करते हैं कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। चलो अब बहुत हो गया। हादसा छोटा था लेकिन सीख बड़ी देकर गया है। अर्पिता अंकिता को गले लगा लेती है।
समसपुर नामक एक छोटे से गांव में किशनपाल नाम का एक मजदूर अपने परिवार के साथ रहता था। उसके परिवार में उसकी पत्नी शांति और उसके दो बच्चे वंशदीप और वनमाला थे। वनमाला विवाह योग्य हो गई थी। किशनपाल का एक दोस्त था, उसके बेटे से वरमाला का रिश्ता भी तय हो गया था, किंतु आर्थिक तंगी के चलते दो साल से वनमाला का विवाह नहीं हो पा रहा था। अक्टूबर का महीना शुरू हो गया था और गांव में रामलीला चल रही थी कि तभी एक दिन किशनपाल का दोस्त अपने बेटे और अपनी पत्नी के साथ किशनपाल के घर आता है।
किशन पाल भैया, दो साल हो गए दोनों बच्चों का रिश्ता तय किए हुए, बात है कि आगे बढ़ ही नहीं रही है। अब क्या बताऊं, तुम तो जानते ही हो पिछले साल मैंने शादी के लिए थोड़ा बहुत पैसा जमा किया था, लेकिन वनमाला की माँ बीमार हो गई तो सारा पैसा उसी पर खर्च हो गया और इस साल तो इतनी कमाई नहीं हुई कि मैं दो पैसे जोड़ कर रख लेता। देख भाई, ये दोस्ती है और अब आपसदारी में बदलने वाली है। तुम तो जानते ही हो कि मंगलू की माँ बहुत बीमार रहने लगी है। वनमाला जल्दी से ब्याह कर हमारे घर आ जाए तो अपना घर परिवार संभाले।
जानता हूँ भैया, लेकिन शादी ब्याह कोई गुड्डे गुड़ियों का खेल तो है नहीं। दो पैसे जमा होंगे तभी तो मैं बारातियों का खर्चा उठा पाऊँगा और बेटी को क्या खाली हाथ विदा करूँगा। भाई, मैं इस वक्त बड़ी दुविधा में हूँ। ये तो दोस्ती की शर्म थी भाई, जो दो साल हम लोगों ने कुछ नहीं कहा। मगर मुझे लगता है कि तेरी अभी माली हालत ठीक नहीं है, तो मैं क्या अपने बेटे का विवाह कहीं और कर दूँ? वरना तो उम्र बढ़ती चली जाएगी और ये ऐसे ही बैठा रह जाएगा। मैं जानता हूँ मेरे कहने पर ही तुम इतने समय से अपने बेटे के विवाह का इंतजार कर रहे हो। बस मुझे थोड़ी सी मोहलत और दे दो, एक दो दिन के अंदर ही मैं तुम्हें बताता हूँ, और अगर कुछ नहीं कर पाया तो फिर तुम अपने बेटे की शादी कहीं और करा देना।
सही तो कह रहे थे वो लोग, दो साल हो गए उन्हें अपने बेटे का रिश्ता तय किए हुए, और आपने थोड़े दिन की मोहलत क्यों मांगी? आपको पता तो है कि अभी हमारे हाथ पल्ले कुछ भी नहीं है, बेटी की शादी कहाँ से कर देंगे? बाबा, माँ ठीक कह रही है, आप आज उन लोगों को शादी के लिए मना कर देते, और वैसे भी शादी इतनी जरूरी भी नहीं है। अभी देखो आप कितने परेशान लग रहे हो।
बाबा एक दो साल रुक जाओ, फिर मैं भी कमाने लगूँगा और देख लेना हम साल भर के अंदर अंदर दीदी की शादी कर देंगे।
किशन पाल सबकी बातें सुन रहा था, लेकिन वो अंदर ही अंदर बहुत दुखी था कि वो अपनी बेटी के लिए तो पैसे भी नहीं जोड़ पाए। परेशान सी हालत में वो घर से चला जाता है। वो जानता था कि उसकी बेटी में कोई कमी नहीं है। वो सुंदर थी, सुशील थी और घरेलू कार्यों में निपुण भी। वो यूँ ही ख्यालों में खोया हुआ चले जा रहा था कि तभी उसे अपना एक पुराना दोस्त मोहन चंद मिलता है।
अरे तू तो किशन है ना, कितना बदल गया है। मैं कितनी देर से तुझे पहचानने की कोशिश कर रहा था, फिर एकदम से याद आया। मोहन, हाँ भाई क्या करूँ, वक्त के थपेड़े इंसान को बदल ही देते हैं, पर मेरे दोस्त तू बिल्कुल भी नहीं बदला, बस जरा सा मोटा हो गया है। कहाँ है आजकल, बहुत सालों बाद दिखाई दिया। चल मेरे साथ घर चल, वहीं पर चाय पानी पीते हैं और वहीं चलकर बातें करेंगे। अरे नेकी और पूछ पूछ, चल भाई चलते हैं।
किशन पाल अपने दोस्त को लेकर घर आता है और फिर पूरे परिवार से मिलवाता है। शांति सबके लिए चाय बनाकर लाती है। वंशदीप अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए चला जाता है और वनमाला रात के खाने की तैयारी करने लगती है।
और बता किशन पाल, क्या चल रहा है? तेरे घर के हालत देखकर तो कुछ भी सही नहीं लग रहा। हाँ भाई, पिछले साल तक सब कुछ सही था, फिर अचानक तेरी भाभी की तबीयत बहुत खराब हो गई, बड़ा ऑपरेशन हुआ तो सारे पैसे खत्म हो गए। अब उसके बाद काम धंधा इतना है नहीं, अब तो बस दाल रोटी चल रही है भगवान की दुआ से। तू बता, परिवार कैसा है तेरा और गाँव वापस कैसे आना हुआ? बेटी का रिश्ता तय किया है दूसरे गाँव में, सोचा जब आ ही गया हूँ तो यहाँ पर भी अपने पुराने दोस्तों से मिल लूँ। और देख भगवान का करिश्मा, तो मुझे रास्ते में ही मिल गया। वनमाला के लिए कहीं बात पक्की हुई कि नहीं? भाई तेरे से क्या छुपाना, रिश्ता तो तय हो रखा है दो साल से। पिछले साल ही शादी हो जाती, बस नहीं हो पाई। आज ही उसके ससुराल वाले आए थे, कह रहे थे कि या तो शादी जल्दी कर दो, वरना हम अपने बेटे की शादी कहीं और कर देंगे। वो लोग भी गलत नहीं हैं, दो साल हो गए उन्हें हमारा इंतजार करते हुए।
अपने दोस्त की परेशानी सुनकर मोहनचंद भी परेशान हो जाता है। वो अपने दोस्त की मदद करता भी तो कितने रुपए से कर सकता था, क्योंकि वो खुद अपनी बेटी का रिश्ता तय कराया था और दो महीने बाद ही उसकी बेटी की शादी थी। फिर थोड़ी देर बैठकर वो इधर उधर की बातें करता है और चला जाता है। लेकिन किशनपाल की हालत से वो थोड़ा विचलित हो जाता है। मोहनचंद पहले इसी गाँव में रहता था, फिर बाद में वो कस्बे में रहने लगा। वो सब्ज़ियाँ बेचा करता था और उसकी माली हालत ठीक ठाक थी। अगले दिन मोहनचंद अपने परिवार के साथ रामलीला देखने के लिए गया हुआ था कि तभी वहाँ पर अनाउंसमेंट होती है।
भाइयों और बहनों, चार दिन बाद सीता स्वयंवर दिखाया जाएगा। आप लोग तो जानते ही हो कि हर साल हम लोग रामलीला में कुछ ना कुछ ऐसा कार्य करते हैं जिससे समाज में एक सीख मिलती है या फिर हम लोगों की मदद करते हैं। इस बार यहाँ के डीएम साहब ने हम लोगों को मदद का आश्वासन दिया है और उन्होंने कहा है कि पाँच गरीब कन्याओं का विवाह उसी दिन होगा जिस दिन सीता स्वयंवर होगा तथा सारा खर्चा हम लोग मिलजुल कर करेंगे। जिस परिवार की भी आर्थिक हालत खराब है या वो किसी वजह से अपनी कन्याओं का कन्यादान नहीं कर पा रहा है, हम सब उनके लिए तैयार हैं। पूरी जाँच पड़ताल के बाद हम लोग ऐसी पाँच लड़कियों का विवाह सीता स्वयंवर वाले दिन करवाएँगे। जरूरतमंद लोग अपनी बेटियों का नाम, पिता का नाम और माता का नाम रजिस्टर करा लें।
यह खबर सुनते ही मोहनचंद को अपने दोस्त किशनपाल का ख्याल आता है। वो तुरंत उठकर वहाँ जाता है और अपने दोस्त, उसकी पत्नी और बेटी का नाम लिखवा देता है। ये आपने बड़ा अच्छा काम किया। जब से आपने मुझे उस बच्ची के बारे में बताया, मैं भी सोच सोच कर परेशान हो रही थी। बेटियाँ बोझ नहीं होती, लेकिन समय से अगर विवाह हो जाए तो ये बहुत अच्छी बात है। जैसी हमारी बेटी, वैसी ही वनमाला। सच कहती हूँ, अगर हमारा बेटा होता तो मैं उसे ही अपनी बहू बनाती। बहुत ही समझदार और सुशील लड़की है। हम लोग कल सुबह ही किशनपाल के घर चलते हैं और थोड़ी बहुत मदद हम दोनों भी कर देंगे। अगले दिन सुबह मोहनचंद अपनी पत्नी के साथ किशनपाल के यहाँ आकर वो खबर बताता है जिसमें कि सीता स्वयंवर के दिन पाँच गरीब लड़कियों का विवाह होना तय हुआ है।
भाई, तूने मेरे बारे में इतना सोचा, तेरा बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आज ही मंगलू के घर जाकर उसके पिताजी से बात करता हूँ। अच्छा परिवार है, वरना कौन दो साल किसी का इंतजार करता है। ठीक है भाई, तू उनसे बात कर ले और उसके बाद मेरे पास आ जाओ। वहाँ पर थोड़ी जाँच पड़ताल करेंगे और फिर देख लियो, बड़े आराम से हमारी वनमाला का विवाह हो जाएगा। कुछ मैं मदद कर दूँगा और कुछ तेरे पास भी होगा तो हम मिलजुल कर बेटी के लिए सामान कर लेंगे।
शाम को ही किशनपाल अपनी पत्नी के साथ मंगलू के घर जाता है।
ठीक है भाई, हमें कोई आपत्ति नहीं है। ये तो और भी अच्छी बात है कि जिस दिन माता सीता का विवाह होगा, उसी दिन हमारे बच्चों का भी विवाह हो जाए। तो फिर ठीक है, सीता स्वयंवर वाले दिन ही हमारे बच्चों का भी विवाह हो जाएगा। ठीक है भाई, अब हम लोग चलते हैं। हमें मोहन चंद के पास भी जाना है, वहाँ रामलीला में रात को बच्चों का भी नाम लिखवाना है।
किशनपाल मोहनचंद के यहाँ जाता है और रामलीला में पूरी छानबीन के बाद ये तय हो जाता है कि सीता स्वयंवर वाले दिन वनमाला का विवाह होगा। अगले दिन सुबह ही विवाह की तैयारी शुरू हो जाती है। वनमाला की हल्दी और मेहंदी की रस्म होती है। किशन के एक दो रिश्तेदार और गाँव की कुछ औरतें बधाई संगीत गाती हैं। और जब ये बात वहाँ के सरपंच को पता चलती है कि इस तरह करके कस्बे में गरीब कन्याओं का विवाह हो रहा है और इस गाँव से किशन पाल की बेटी वनमाला का नाम गया है तो वो भी किशन पाल की बेटी के विवाह में मदद करता है। अगले दिन कस्बे में डीएम साहब पधारते हैं और पाँचों लड़कियाँ भी जिनका विवाह होना था, सब बड़े लोग मिलकर उन सब कन्याओं के लिए घरेलू सामान देते हैं तथा शाम के समय मंडप पर सबकी शादियाँ करवाते हैं।
गांववासियों, ये जो आज यहाँ पर शुरुआत हुई है, अब ये हर साल रामलीला में हुआ करेगी। लोगों की भलाई के लिए बहुत सारे कार्य किए जाते हैं और उन्हीं में से एक कार्य ये भी होगा। आज यहाँ सीता स्वयंवर वाले जिन जिन बच्चों का विवाह हुआ है, मैं उन्हें ढेर सारी शुभकामनाएँ देता हूँ। ये एक छोटी सी पहल है और मैं चाहता हूँ कि ये हर गाँव में हो।
ये सुनकर सारे गाँव वाले ज़ोर जोर से ताली बजाने लगते हैं और डीएम साहब की प्रशंसा में नारे भी लगाने लगते हैं। विवाह के बाद वनमाला पहले अपने घर आती है और फिर पूरे रीति रिवाज से किशनपाल और उसकी पत्नी अपनी बेटी का विदाई समारोह रखते हैं। गाँव का सरपंच और उसकी पत्नी भी आकर वनमाला को आशीर्वाद देते हैं तथा उपहार भी।
डीएम साहब ने जो शुरुआत करी है वो बहुत ही अच्छा और नेक कार्य है और मुझे अफसोस है कि आज तक ये ख्याल हमें क्यों नहीं आया। मैं अपने सब गाँव वालों से कहना चाहूँगा कि आज के बाद हमारे गाँव में जो भी इस तरह गरीब परिवार है, जो अपनी कन्या का विवाह करने में कहीं ना कहीं असमर्थ है, सारे गाँव वाले मिलकर।
सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं। किशनपाल, मोहनचंद और बाकी सब रिश्तेदार गाँव वाले खुशी खुशी वनमाला को विदा करते हैं और उसके बाद हर साल जब भी रामलीला होती, सीता स्वयंवर वाले दिन गरीब लड़कियों की शादी भी की जाती।